हुआ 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 है कैसे आप सब अच्छे है चलो आज जादा टाइम देशना करके लेक्चर को स्टार्ट करते हैं तो हम अपने नेक्स्ट ओपिक के ऊपर चलते हैं हमने क्या पढ़ा था लास्ट वीडियो के अंदर प्लक्स के बारे में किसे बार में पढ़ा था अब हमने देखा था इन सारी चीज़ों किसको बढ़ेंगे आप प्लक्स के बारे में आपको फ्लक्स के बाले में फ्लक्स क्या था किसी सर्फेस एरिया में से कितनी फिल्ड लाइन स्पास हो रही है उसी को हमने क्या बोला था उसका फ्लक्स बोला हो जर्फेस एरिया का फिल्ड लाइन कम थी प्लियर है तो फ्लक्स क्या साथ एलेक्रिक फ्लक्स जादा था फ्लक्स का फॉर्मूला क्या था बताना आपको यहां एक फ्लक्स हमने किसे रिप्रेशन किया था पाई से और किसके बढ़ा बढ़ाया था यह ए वेक्टर डोट में ए वेक्टर प्लियर है ठीक है तो फ्लक्स इस इकवल टू ई ए कोस थीटा पर सबसे में फोकस क्या करने लाइक चीज दिके थीटा थीटा इस अंगल बिट इस था और सब्सक्राइब रख्तर इसके प्रपेंडी कुलर्ण था प्लियर है यह फोर्मूल आमने पड़ा था इसका फ्लक्स का हमने फोर्मूला पड़ा था जब आप स्कार्ट करते बिटा अब स्पोस्क्राइब दियान रखना चो कि छोड़ा सा नुमेरिकल बता दे त उसके बाद एरिया के आमार मां उसने कोई भी श्क्यार रखा है कोई सब्धेगल रक्खा है वह एक ब्रोक्या आमारे पास उसकी लैंग्वाम्ट धा इंग हंडर्ड मीटर दे रखी है उसको किसे में कन्वाट कर लिए हैं मीटर में और लांज इन्टू ब्रैफ पर क्योंसे ने क्या निकाल देशका एडिया को बताद रिचाइट लोगों को को सिद्धान यूनिफोर्म इलेक्रिक फिल्ड त्री इंटो टैंटेश्टू पावर थ्री आई कैप न्यूटन पर कुलम कैलकुलेट दी फ्लक्स और दीस फिल्ड थ्रूआ स्केर सब्पेस ओफ एरिया टैंट सैंटी मीटर स्केर अब सुनो ध्यान से कि हमारे पास क्या दियो सुने एक स्केर देदिया स्केर की जाबसाइट कैसी होंगी से मुझी पर कोई बात ने रेक्टैंगल शेप अपर आप मान लोग इसको हमने खान मुझे आप मां चका खा, और इसको इलच्रीक फिल्ड मेरे रख दिया, फिल्ड की वैल्यू देदी हमें, अब उस्से क्या पूछ हम से कि इसके अंदर से प्लक्स बताना यह मतला कि इसके अंदर से क्तनी त्प्लमेर लाइन फास होंगी यह इसेद हमको बतानी है घ्लिर है प्लक्स बताना है तो ध्यान से देखो बेटा और उसने फिर्स्ट केस्में क्या बोला है वें इट प्लेन इस पेडल तो वाई जैड्स प्लेन जो हमने यह रखा है इसका प्लेन हमने कैसे रखा वाई जैड्स change clarity देख य से योगा इस य आपान सी एकसीज होती है उसरे के पर हमारे कितने बाते है एक टो यह को बने McD प्लेन को सबको प्लेन की बाद कर रहा है एकस वाइज जैड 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 रखा ये तुछ के पैडल है वाइज जैड देखना मैं आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा इस चीज को कि जब मैं बात करूंगा ना ये तो हमें 2D के अपर है बोड़तों 3D के इसको इसको यहां ले जाना पड़ रहा है अगर मैं होंगा ना YZ तो X YZ plane के क्या है perpendicular है यह हमारा कौन सा plane है YZ यह कौन सा plane है YZ आप निकालना हमें प्लक्स निकालना है तो आप क्या बता होगे अब क्या जी बताऊगे कि प्लक्स का पुर्मूला होता है कि एक पोस थीटा इलेक्ट्रिक फिल्ड के अंदर आई कैप है इसका मतलब फिल्ड की डिरेक्शन क्या है फिल्ड की डिरेक्शन है यह यह प्लाइन बढ़ा दीया पर एक्ट्र में ने है कैसा एक्स के परपेंडिकुलर आज अमरा वाइजाट के पैडल का मतलब यह प्लेम यह प्लेम ऐसे है यह वासमनत है इस प्लेम के इस प्लेम पेयर्द कर वह था है जो हुआ या स्प्यर का एरिया कंसिडर किया है जो एक्स कर दो के बिल्गूल भी नहीं हमें इस एरिया का एडिया वेक्टर करना है आपको क्या दिख रहा है जीरो डिगरी मैं सिर्फ आपको इतना बताना चालों बेटा कोश्चन दोना कर देना का यह मन क्या दिना कि जो प्रेंग बना अमारा यह जो थीटा है ना थीटा इस दा एंगल बिट्वीन एरिया वेक्टर एंड एलेक्रिक फिल्ड प्लेर है बस इस चीज का दिया देख नहां तो बस यह एकी वेल्यू जीवन है एरिया गीवन है मिटर के अंदर और पोस कितना रखोगे यहां पर जीरो डिवी नाइन नाइन अब उसके बाद इसी में भी पाइट क्या पुच्छा है वैं नॉर्मल टू इस प्लेंग मेक्स एंगल 60 डिग्री अब उसने क्या बोला अब उसने क्या बोला जो हमने प्लेंग माना रहना यह इसका सब्सक्राइब कर दिया इसको कर दिया कि प्रेम कर दिया इस की यहाँ हमारा बता 건 तो आप क्या बताओं होगे E value जब बताओं है एगिवन है तो एरिया हमारा गिवन है तो यह तो इसका पर तीटा आपको पता है यह हो जाएगा यहां जो जाएगा के यहीं फिल्ड की एलेक्ट्रिक्स अंम्हिट्रूं की दियुक्क होगी, यही फिल्ड की की एलएक्ट्रिक डियुक्शन भी स्छे मे contexto perform. तब मैक्सिमुम फास वैक्सा का सोंगी, एंगल के यहान से बिता हैं, बिल्फुल बतलासा है तो उसके इसमें क्या बता होगे नहीं होने लगड़ी एंगल कितना बंड़ा है इलेक्ट्रिक एडिया वेक्टर एंगल 90 डिग्री कोई भी राइनिस में से पास नहीं होना लगड़ी तो बेटा यह हमारे बंच आप किसका आज्या यह टोपिक हमारा क थीटा ठीक है अब मैं करने इसको रभ मैं आपको फिर बता रोगेटा आपको बता है इसको इंपोर्टेंट नोपी है फाइनल एक्जाम के अंतर एक थी माट्सा पूस्टर होश्टर है तो नेक्स्त आपारण के सैंटिस्ट ने क्लोस शर्पेस इस बन बाया एप्साइल न क्लोस शर्पेस का क्या मतलता है इस जोंग चीज़े ध्यान रखनी है तो अश्चाम क्लोस शर्पेस के अपर और दूसरा किसको याद लखना आपको सी मैंट्री और प्लोस शर्पेस पर नहीं प्रिवां प्रपवाई करेंगे एक तो अबस रखेस और दूसरा क्या कंसिडर करेंगे हम सिमेट्री करेंगे कैसे करेंगे होजी जब हम देखते हैं त्वाने पास बोजन किया बताया कई से भी कोई वी ओपनिंग सकते करने बताएं में ते पूरा पैक है फुद्व फूरी करन में बताएं कि ज़ूरी नयहसा स्पेरिकल हो सब्करों हो सकता है पी चाहिए का हो है और या फिर हमारा क्यूबोई रोकी बोब पर क्लोज होना चाहिए हर एक जड़ा से पैक होना चाहिए प्लोज सर्फेस फूट पोल का एक्जामपल दिया था चैनल बंड हमने जब अधर ग्लोग करने लें तो उसके से उसके से मावं किया देखेंगे लाइट लग दिया कि शार्ज लग दिया सबसे पहले क्या याद रखना है इसके लिए उसके बाद कैसी मैं कि इसके इंसाइड प्रफेश के बाद करने लग रहा है जूआए वोगा इलेक्ट्रीक फ्लक्स अंगी सन सब्सक्राइवा इं। सब्सक्राइए क्लोफर पर के वा पर केंदे लगता है क्लोफर कैस्ठ AIR नोट कितना होगा वन वय एक शाइलम नोट टाइम ती चार्ज बाइश झीजच बैशी किसे अंदर का रखा इन जितना चार्ज रखा है जिसका ज्चाल रखा उसका कितना बन बैशाइलम नोट यह किसे ने बताया बोज ने बताया क्लियर है अब इस ने क्या प्लग्स का फॉर्मूला था यह कोष्ट थीटा और गोष्ट के अपॉटिंग क्या हमारे पास क्यू बाइब आपसाइलम नोड क्यू बाइब प्लग्स का एक को रूल उऔर क्या मतला थे व्यूपाय आपसाइलम नोट और क्या गोष्ट प्यbirम ते इसके बराबर क्यू वाइँ यह अपको सपेश प्लोस होगा हमारा खोलू क्लो सोगा कैसा हमारा कैसा होकी Due to करना है close surface consider करना है उसके बाद आपको क्या चीज़ दिया है एक चीज़ जो सबसे में है वो क्या है कि सिर्फ हमें करना है अभी आपने बढ़ा था जो फ्लक्स होगा किसके प्रापर होगा क्यू बाइन अपसाइलम नोट के यहीं पड़ा था हमने फ्लक्स का फॉर्मुला गोजी नहीं बता है था क्यू आपको प्लस का 50 कुलम चार्ज अंदर है मायनस का 60 कुलम और बाहर्ट का 30 कुलम माईनस का 20 कुलम यह हमारा सर्फेस है उसके चाहिंट अपने आपको अपने कंसील係 किया है हम सिर्फ चार्ज कोई क्लोज सर्फेस के इंसाइड मतलब यहां चार्ज निकालो 50 कितना आ गया 90-60 कितना गया 30 कुलम कितना आ गया 30 इसका मतलब हम सिर्फ और सिर्फ जो फिल्ड कंसीडर करेंगे इसके करण करेंगे प्लस 30 कूलम के करण हमें इनका इफेक्ट नहीं कंसीडर करना यह वाद समझा रही है ध्यान रखने हैं शीज़ का क्यों नहीं करना क्या आउटसाइड जो हमारे चार्ज है फिल्ड नहीं रखने हैं अंदर की दरफ एंट्री मारगे एक लाइन डर एंट्र मारगे और यहांसे क्या करेगी ऐग्जट नहीं यह बार समझा दिए हो एक से पी थ्यारत है तो इसका मतलब है अगर में माइनस सब्सक्राइब क्या पोड़ा की में तो माइनस के लाइने की तरफ से यांती है यह मतलब है उतनी आप निया बाहर चलें से लिए वाट असरफ से नहीं प्लस 30 कुलम का चभू देखेंगे इंसाइड चार्ज का किसका करना है इंसाइड चार्ज का जो यह चार्ज होगा ना सिर्फ ध्यान रखना है वाद को इस चीज को अमेशा ध्यान रहे हैं अगर आप सब कोई नुम्नारी कल देते ना बाहर चार्ज रगदे तो यहां सबका कैल्कुलेशन कर देना और उसके पास यह हमाले पास क्या थी जो फ्लक्स होगा ना जो लाइन बढ़ेंगी स्क्लोस सर्फेस चे कितनी लाइन वार रहेंगी वह किसके बराबर होंगी चार्ज वाइन अपसाइलम नोट आप सबको पता है एक पोइंट पैप टाइश पर माइन शुरू में हमने बढ़ी इसकी वाल्यू ठीक है तो मैं कर दो इसको अच्छा यह चीजह समधा ही बोस्ते लिए सबसे पहला सबसे करना है सिर्फ इंसाइड का सिर्फ और सिर्फ किसका करना है इंसाइड का ठीक है उसके बाद आपको क कि बोस्ताइड पढ़ा था अच्छा एक चीजह और भी ध्यान डखना क्या चीज़ ध्यान डखतो गया आप फैले एक चोटा साइड कर्शे के लिए इसकी बाद करोंगे अब क्या बता होगे प्लक्स का फोरूमला ने क्या पढ़ा था स्पोर्स को ने सब्सक्राइड कि य आपको दिखर है एलेक्रिक फिल्ट की डिया इसके परपेंडी कुलर यह बास समझाटब वेक्टर आगे इस चोटा सा जो में सब्सक्रेश कंशीडर की अगा इलेक्रिक विल्ट बिया इसका प्लक्स का पूरूम नातिया बन जएगा इनले में कि इस श्लिप कि इस जुय क्लो स्युभ्न पते गाश इनले में अगर से अगर हुना मैं अधर ताल के थे सांग्त तार हुआ मैं कहां कि मैं जाना चाल आए enabled निए वी धोर यह शॉन कितना है जीरो है अफिक उसके बाद वमोला है त्रश त्रश सीं प critics कितने में हैं वह साथे हैं अगर शार है तो हमने क्या किया हमने सब क्या चैल्कुलिस क्या कि बाद है कि इंटिग्रेट कर दिया उससे ब요 yüz किनल कि इस हो दरब है कि हम यह चाहते हैं कि इसके अंदर से जितनी ज्यादा टाम्स कोंच्टेंट कर देंगे नो उतनी हमारी क्या मतलब है अगर अगर इलेक्रिक फीड कोंच्टेंट करते हैं हमारता तीन वेरियेबल है या इसके लिए वाद समझाद है यह क्या किसे इसके फिल्ड किस्ते कांट इसी इंसाइड चार्ज कर दो फिल्ड बारा जाहिएगी तो इसका पर जैगा शब्छेश इस यह वास अब आती है तो अब ज्यान से देखना हमने क्या किया एंटिग्रेशन कर दोगे five complete surface के लिए तो क्या आगा एड़ी 5 बन गया constantum अगी बाहर आगी इकोस थीटर अंदर क्या रह गया से पिंटीग्रेशन किस्का आगे complete surface इस दी एस क्या करते हैं इसका इंटीग्रेशन कर दो हमारे पास क्या जाएगा तरहा हूं बेरा कहने का मतलब है हमारे पास कैसी भी शेफ है प्लीर है पार ठीग है उसके अंदर क्या रखा है चार्ज रखा है तो सबसे पहले इसके लिए निकालो एक छोटा सा सब पेस एरिय और यह मारे पास अर्या वैक्तर इनके बीच का एंगल लिकारो और उसके इसमें किया करोगे कि ए दी को स्ट इटा को बाहरे चोपार निकाल लेकार है तो सिमेंट्री यहां अगर मैं आपको यहां आंगल बताना तो यह यह इलेक्ट्रिक फिल्ड और यही इस सब्सक्राइड का एरिया वेक्टर दोनों के बीच में अंगल यहां ही कितना जी रो यह वाद समझे तो यह क्या है अमारी सिमेट्री कर दिया है तो इसको अब आपको ध्यान रही है एक चीज़ सिमेट्री का और दूसरा अच्छा उसके बाद में आपको क्या बताने लगा था किसके ब्लक्स होगा किसके ब्राबर होगा क्योब अप्साइलम नौट और और नियों तिस पर पूरब होगी भी दिशन क्या थी सब्सक्राइड चाहिए क्लोस सब्सक्राइड से 2 आपको क्या याद रख नहीं है कि जो चार्ज हो कुन सा होगा सिर्फ इंसाइड का चार्ज कॉन सा होगा इंसाइड और उससे पहले प्रमुला सिद्ध पेड़ा था पैज इक पूदा एपसील नोट अच्छा एक फोरूमुला जो मने प्ड़ा था किया था प्रफेस के लिए इंटीग्रेशन के लिए इंटीग्रेशन करोगे ना बतलब जहां से चले थे बहीं पर लटे आगे जहां से चले थे वहीं पर उल्टे आगे तो यह हमारे पास के बराबर होगा प्रफेस के बराबर होगा इंसाइड चार्ज के बनवाएं अब यह फूर्मूला तो हो गया गोश्ट्रम के अंदर किसके ओपर लगीजी वोश्ट्रम क्लोश सर्पेस के ओपर चार्ज कौन सा कंसीडर होगा इंसाइड का आउसाइड का चार्ज का इफेक्ट बताया था जीतनी लाइन एंटर माने उदनी एक्जिक भी कर जाएगी उसके बाद एक चीजी जो ज्यानक ना इसको हम क्या बने है इंवर्स स्केल्ड लोग के ओपर फोरो करता है और दूसरा क्या है सिमेट्रिकल सफेस को हम क्या सा बन पाद है प्रूफ किसका जल्च का प्रूफ करेंगे कि प्रूफ कि थेखने है नहीं है क्या हमारे पास एक चार्ज है क्या हमारे पास चाहर्ज तो सबसे बैला मोटीव ताम में पता है क्या है , क्या बनेगी ? इहां क्या बनाओगी ? फिल्ड लाइंस बनेगी ? अब ! सबसे पारा बेटा आपका काम केह να है आप क्या बनाओगे ? क्या बनाओगे आप खोटीन सब्सक्राइब तो आप यह सब रहेगी तो आहसा बनेगा यह सब्सक्राइब सबसे पहले हैं पॉइंट चार्ट था यहां से हमने क्या माले जो इमेजनरी सर्फेस गोजन सर्फेस माना रेडियस कितनी है सबसे पहले हमने क्या किया निकालना है हमें इस चार्ट के कांट क्या निकालना है क्या मतलब है क्गोजने सर्फेस माना यहां कितनी लाइन फंटिन लग्री में निकालना है अब फ्रॉफ मुष्छ का है और हम क्या चार्ट को इसलिए इसका निकालना निकालना सबसक्तिन सबसे सब्सक्राइब पैस कोई थीता इस फ्रॉजश चार्ज जैसे एक फुटबोल है उसके बीच में क्या रखा है उसमें से लाइट रेस जाने लग रही है वही तो देखने कितनी लाइट रेस पास होने लग रही है इसमें से वही तो हमारा फ्लक्स है ठीक है तो अब हमें यह कर दिने हैं अब और आण को कहूं क्याति चार्ज के काण यहां में यी नहीं करल हैं त्वीद कैसी है यह यह ऑ पिंटर किया कितना लिवर्ष फ्लमीफ हमने में सब्सके मधण्ब लिए बीएस इस को सभनार है इसके मतलब इख लोग परके चार्ज कोनुद्ध करणा सिर्फ इंसाइड का चाट्स को सबस्क्राइब को हमें बता है फ्लक्स का फोर्मूला अगर नहीं छोटा सा एक अगर हमने चोटा सा एरिया कंशिडर किया तो इसकेस में प्लक्स भी कैसा निकलेगा स्मॉल कम नाइने बताएं पताएं तो कितिन लाइने पास होगा स्मॉल लुट का फोर्मूला हमने शुरू में क्या पढ़ा था वहीं चीज़ हम प्रूफ करके दिखाएंगे क्या जो फ्लक्स होता है क्यासे होता है हमने कंसिडर किया प्लक्स का फॉर्मूला ड़ी फाइड पास दिएस कोस थीटा ठीक है अब एक चीज का और यहां अब यहां बताना यहां बताना यहां सिम्मेटरिकल होने लग रहा है तो क्या बताएं एललेक्ट्रिक फिल्ड एक्टर यहां वेक्तर यहां ही धीटा कितरा है यह वाद समझारी है तो इसका मतलब दो तीन कंडिशन तो आपको समझाने चाहिए क्या एक इंसाइड चार्ज एक उजियन सर्फेस प्लोस सर्फेस पर एक सिमेट्री का तीन ची जुगा आपको हमेशा ध्यान रखना है अब हमारे पास फुलक्स का फूर्मूल आपने क्या प प्लिट्स एंटाइड सफेस के लिए निकारना है तो डी पाई का बन जाएगा इंटीग्रेशन फाई बन जाएगा फ्लियर हा बात इक ऐसा है प्यांट के कान कितना था बताना इस प्लोड़ों कि आपको ध्यान होगा हम शुरू से पढ़ते हैं के इलेक्रिक फिल्ड का प इसका मतलब इलेक्रिक पिल्ड कैसी है तो फिल्ड का जाएगी इंटीग्रेशन से बाहर आगे कोश्ट थीटा थीटा की वैल्यू हर जाना क्या उन्हें दर्गी है से इसका मतलब कोश्ट थीटा भी कैसा हमारा कॉंच्टेंट है यह भी बाहर आ गया तो हमें सिर्फ स्कूर्ज करो यहां कितना हो गया कुमिटर स्केट कर थी फोर फाइप शिक्स तेवन एट नाइन टैन फिलावन का समझा रही है मतलब क्या चीछी चेंड नहीं लेगे सर्फेस एडिया तो हम किस्ता करेंगे सर्फेस एडिया का क्या बना थे पॉइंट के चार्ड़ वाला आगठी ते यहाँ है आपको फूटबोल की तरहरा आदा तो अगल मैं आपको कमू इसाओ इस केर चांट पहुंट है कितना है आपको आपको फीकता है पॉर पाइपााई अस्किल पर फाइए आप स्टी एकिक एगए इंटिक्रेशन इंटिक्रेशन को क्या बन जाएगा फ अच्छा इलेक्रिक फिल्ड का फोरूम लागी नखो बेटा वन बाई पॉर पाई एपसाइलम नोट क्यू बाई में आर स्क्यर कोस्थीता कितना बन गया और डी एस कंप्लीक का इंटीग्रेशन कितना जाएगा सर्फेस एरिया है कितना तो क्या बोलोगे और गया है वास समझागी तो टोटल फ्लक्स किसे बराबर आगे हमारा वैटा क्यूब आए अपसाइलम नोट क्यूब हर अपसाइलम नोट के हमारे पास हमने अपने शुरू बाले से और पाइनली का बोच के बोच के बोच के लिए हैं तो यह हमारे बास बेटा क्या गया गोश्टरम का प्रूफ आ गया अब आपको ध्यान किस चीज़ का रखना है बेटा गोश्ट के अंदर सबसे पहला गोश्टरम किसके उपर अप्लाई करनी है बताया था कोई रास्ता नहीं है चाट के पास के पास के इनसाट का बहुत जरूरी है कियंकि हमें पता है कि ज़्यादा से ज्याधा करना चाहते हैं है इसलिए symmetry जरूली है तो हम क्या निकाल लेंगे constant होते बारा जाएगी तो अंदर हमार पास variable सिर्फ एक रहा जाएगा clear है और एक काया तो रखने यह तीन चीजी तो मच्ट है बेटा ठीक है close surface, inside का charge और symmetry clear है उसके बाद देखो अगर मैं कहूं बात के बन आर स्केर है चलो यहां तो हमने जो surface करा था यहां तो आर स्केर आ गया इसलिए cancel हो गया अदर्वाइस डियान रखना यह इंवर स्केर्ड लोग योप पर ही डिपान करता ठीक है उसके बार हमारे पास प्लक्स के बढ़ा बनेगे q by epsilon node और यह हमारे पास क्या थी गोस्थियोर किसके ब्लाबर होता है कि डी एस को स्थीटा किसे ब्लाबर q by epsilon node यह बास समदलती है ठीक है तो यह चीज़ आपको ध्यान रखनी है अब आज हमारा क्या हो गया इसका प्रूफ भी हो गया अब आपको क्या करना है इसके अलग अलग अप्लिकेशन बढ़ेंगे कि पहले तो बोस्ते हम क्या निकालेंगे पूरे सर्फेस के लिए निकाल चाहते है ओके तो नेक्ट वीडियो के अंदर हम इसकी अप्लिकेशन चोटे मोटे और इसके पैसे पढ़ेंगे बोस्ता अच्छी से दिख लिए ना दो तीन चीज़े जो मैंने आपको बताई है ना वह जरूर को द्यान डखना प्लियर है और यह हमारा कोपी कोई इसका बोस्ता ओके बैठां और इसके नुमेरिकल करोगे एक तो आपको समझ भिया जाएगा ठीक है बाइट